आज के इस वीडियो में मैं आप लोग को एक न्यू जॉब और वैकेंसी का अपडेट लेकर के आया हूँ, जिसमें कि सिविल इंजीनियर के लिए वैकेंसी है, मैकेनिकल और इलेक्ट्रिकल इंजीनियर के लिए परमानेंट वैकेंसी है। इसमें आपको चौवन ग्रेड पे सैलरी है और ये परमानेंट जॉब है, तो इसमें बहुत ही अच्छी सैलरी आपको मिलने वाली है। ये जो वैकेंसी आपको निकल कर आ रही है पब्लिक वर्क्स डिपार्टमेंट में आपको होगा, नगर विकास विभाग में होगा, रूरल इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट में है और माइनर इरिगेशन डिपार्टमेंट में है। तो डिटेल्स में मैं आप लोग को इस वीडियो में बताऊंगा कि कौन कहाँ से वैकेंसी आ रही है, कौन कौन अप्लाई कर सकता है, कैसे अप्लाई करना है, कंप्लीट इन्फॉर्मेशन आपको इस वीडियो में देने वाला हूँ। इस चैनल के माध्यम से आपको डिप्लोमा और बीटेक के सभी ब्रांच के लिए जॉब और वैकेंसी का अपडेट मिलती रहती है। तो आप लोग जरूर से चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, अगर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो जरूर से चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करके ऑल सेलेक्ट करके रखिए, जिससे कि आने वाले ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो जरूर से एक लाइक कर दीजिए, जिससे कि मुझे मोटिवेशन मिलती है और मैं आप लोग के लिए और भी बेहतर कंटेंट प्रोवाइड करने की पूरी कोशिश करूँगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मेरे टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा, यहाँ पे क्लिक करके आप लोग जरूर से ज्वाइन होकर के रहिए। देख सकते हैं 3.6 के सब्सक्राइबर हो चुके हैं। तो आप लोग अगर यहाँ से जुड़े रहते हो तो जो भी मैं यूट्यूब चैनल पे वीडियो बनाता हूँ उनसे रिलेटेड जो भी एडवर्टाइजमेंट नोटिस दिखाता हूँ सब मैं अपने टेलीग्राम चैनल पर डाल देता हूँ। तो आप लोग यहाँ से जुड़ के आसानी से उसको डाउनलोड कर सकते हैं।
जैसे कि देख पा रहे होंगे आप लोग, ये इसका ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट नोटिस है। ये जो वैकेंसी आ रही है Uttar Pradesh public service commission की तरफ से ये वैकेंसी आ रही है। इसका एडवर्टाइजमेंट डेट आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, एडवर्टाइजमेंट नंबर और एडवर्टाइजमेंट डेट दिया गया है। इसका जो स्टार्टिंग डेट है वो तेरह आठ दो हज़ार इक्कीस से ये स्टार्ट हुआ है और लास्ट डेट जो है वो दस नौ दो हज़ार इक्कीस है। इस डेट के बीच में आप लोग इस वैकेंसी को अप्लाई कर सकते हैं। Last date for online submission of application fee आप लोग फी के साथ तेरह नौ दो हज़ार इक्कीस लास्ट डेट है। इस डेट तक आप लोग इसको अप्लाई कर सकते हैं। ये इसका इंपॉर्टेंट डेट्स दिया गया है। जैसे कि देख सकते हैं नंबर ऑफ वैकेंसी की बात करें और डिटेल्स पोजीशन जो दिया गया है, number of vacancy, name of department और नेम ऑफ पोस्ट, ब्रांच, सब कुछ यहाँ पर डिटेल्स में दिया गया है। तो मैं बारी बारी से करके आप लोग को एक एक करके दिखा देता हूँ। तो फर्स्ट नंबर में ही आप लोग देख सकते हैं पब्लिक वर्क्स डिपार्टमेंट की तरफ से वैकेंसी अनाउंस की गई है और जो इसमें नेम ऑफ पोस्ट है असिस्टेंट इंजीनियर सिविल के पोस्ट पे 36 पोस्ट के लिए वैकेंसी निकाली गई है और इसमें जो ब्रांच है वो सिविल है। सेकंड नंबर की बात करें तो सेकंड नंबर में पब्लिक वर्क्स डिपार्टमेंट्स में इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल वालों के लिए 28 सीट के लिए है और इलेक्ट्रिकल मैकेनिकल इसमें ब्रांच है। थर्ड नंबर में जो है housing and urban planning department की तरफ से है, इसमें असिस्टेंट इंजीनियर सिविल के लिए है, 21 सीट है और सिविल इंजीनियरिंग का इसमें क्वालिफिकेशन दिया गया है। अब मैं आप लोग को चार नंबर की बात बता रहा हूँ। चार नंबर में जो है नगर विकास विभाग है, इसमें assistant engineer water B category जलकल engineering, इसमें चौदह सीट है और इसमें सिविल इलेक्ट्रिकल मैकेनिकल तीनों वाले इसमें अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद जो है उसके बाद पाँच नंबर में नगर विकास विभाग है, इसमें असिस्टेंट इंजीनियर ट्रैफिक के लिए है, चार पोस्ट है और सिविल इंजीनियरिंग इसमें क्वालिफिकेशन है। उसके बाद आप लोग देख सकते हैं, आप अगर एग्रीकल्चर वाले हैं तो एग्रीकल्चर के लिए भी दिया गया है। आवास एवं विकास परिषद की तरफ से है, असिस्टेंट इंजीनियर सिविल के लिए 76 पोस्ट है और इसमें सिविल वालों के लिए है। उसके बाद आवास एवं विकास परिषद के लिए इलेक्ट्रिकल वालों के लिए है, इसमें चार पोस्ट है और इलेक्ट्रिकल क्वालिफिकेशन है। फिर असिस्टेंट इंजीनियर सिविल के लिए जो है ग्राउंड वाटर डिपार्टमेंट से सिक्स पोस्ट के लिए वैकेंसी है और सिविल इंजीनियरिंग वाले इसमें अप्लाई कर सकते हैं। दस नंबर में जो है ग्राउंड वाटर डिपार्टमेंट की तरफ से असिस्टेंट इंजीनियर मैकेनिकल के लिए है, तीन पोस्ट है। ग्यारह नंबर में माइनर इरिगेशन डिपार्टमेंट है, इसमें असिस्टेंट इंजीनियर एग्रीकल्चर के लिए है। बारह नंबर में इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट डिपार्टमेंट, इसमें मैनेजर सिविल के लिए है और फोर्टी नाइन सीट है और सिविल वाले इसमें अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद बारह नंबर में इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट डिपार्टमेंट में मैनेजर सिविल के पोस्ट पे फोर्टी नाइन सीट है, सिविल इंजीनियरिंग वाले इसमें अप्लाई कर सकते हैं। इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट डिपार्टमेंट में इलेक्ट्रिकल मैकेनिकल वाले अप्लाई कर सकते हैं, इसके लिए पाँच पोस्ट है। उसके बाद आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं इसमें civil, mechanical, electrical, chemical, industrial, fire और हाइड्रोलिक्स ये वाले इसमें अप्लाई कर सकते हैं। और इसमें एक पोस्ट के लिए वैकेंसी निकाली गई है असिस्टेंट टेलीविज़न इंजीनियरिंग में, इसमें इलेक्ट्रॉनिक्स क्वालिफिकेशन है। तो ये कंप्लीट इन्फॉर्मेशन था। और एक चीज़ है assistant engineer rural engineering department में दस पोस्ट के लिए है और इसमें सिविल इंजीनियरिंग क्वालिफिकेशन है। तो ये वैकेंसी पोजीशन का जो था ब्रांच वाइज और कैटेगरी वाइज और पोस्ट वाइज इसमें अच्छे से मैं आप लोगों को बता दिया। इसमें अगर आप लोग को यहाँ पर पे स्केल देख सकते हैं पंद्रह हज़ार छः सौ से लेकर के उनचालीस हज़ार एक सौ ग्रेड पे चौवन सौ पे आपको सैलरी मिलने वाली है। तो ये एक बहुत ही अच्छा ग्रेड पे है। अगर आप लोग इसकी तैयारी कर रहे हैं तो आप लोग ज़रूर से इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। तो ये कंप्लीट इन्फॉर्मेशन था कैटेगरी वाइज, पोस्ट वाइज, और ये बहुत सारा पीडीएफ में इसमें बहुत चीज़ दिया गया है। तो जो ओनली आपके लिए काम की चीज़ होगी, जो इम्पोर्टेंट होगा, वो मैं आप लोगों को बताऊंगा। तो अगर आप सिविल, इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल और इसमें जो एग्रीकल्चर था, इंडस्ट्रियल था, फायर, हाइड्रोलिक्स, इलेक्ट्रॉनिक्स ब्रांच और केमिकल ब्रांच से अगर आप बीटेक किए हैं तो आप लोग इसको अप्लाई कर सकते हैं। टोटल पोस्ट की बात करें तो टू सेवेंटी वन पोस्ट के लिए वैकेंसी निकाली गई है। अगर आप लोग इसके लिए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया और क्वाली जो इसके फुलफिल करते हैं तो आप लोग इसको अप्लाई कर सकते हैं। अब मैं आप लोग को बता देना चाहता हूं कि इसके लिए जो क्वालिफिकेशन है वो इसमें बीटेक रखा गया है। अलग अलग डिपार्टमेंट के लिए जो जैसे कि मैंने अभी अलग अलग डिपार्टमेंट के साथ जो आपको पोस्ट वाइज क्वालिफिकेशन मैंने अभी आप लोग को बताया, इसमें आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं जो आपका बी मास्टर या बैचलर डिग्री पास होना चाहिए आपका सिविल इंजीनियरिंग। उसके बाद इलेक्ट्रिकल वाले और मैकेनिकल वाले हैं तो इसमें भी डिग्री इन इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग और मैकेनिकल इंजीनियरिंग में है। तो अगर आप लोग सिविल, इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल इंजीनियरिंग से अगर आप बीटेक किए हैं तो आप लोग इसको अप्लाई कर सकते हैं। इसमें अलग अलग पोस्ट के लिए अलग अलग क्वालिफिकेशन दिया गया है, लेकिन वैसे ही है जैसे कि आपका सभी में बीटेक क्वालिफिकेशन डिग्री होना चाहिए। जिस भी पोस्ट के लिए आप अलग अलग विभाग में जिसमें आप अप्लाई करना चाहते हैं उसमें वो पोस्ट के लिए दिया गया है। तो अगर आप लोग किए हैं तो आप लोग इसको अप्लाई कर सकते हैं। इसके लिए आपको ऑनलाइन अप्लाई करना होगा और ऑनलाइन अप्लाई करने के लिए आपको फ़ीस देना पड़ेगा, तो वो आपको यहाँ पर देख सकते हैं। इसके लिए जो ऑनलाइन एप्लीकेशन चार्ज है वो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। अनरिजर्व कैटेगरी और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी जो है वो आपको एग्ज़ाम फ़ी उसको दो सौ रुपये और पच्चीस रुपये प्रोसेसिंग फ़ी, टोटल दो सौ पच्चीस रुपये का इसमें फ़ी लगेगा। अगर आप एससी और एसटी कास्ट के हैं तो आपको एक सौ पाँच रुपये का लगेगा। अगर आप हैंडीकैप्ड के हैं तो आपको पच्चीस रुपये का फ़ी लगेगा। अगर आप ई एक्स सर्विसमैन हैं तो आपको एक सौ पाँच रुपये का फ़ी लगेगा। तो ये सारा इसमें था। और इसमें जो भी कैंडिडेट आपको यहाँ पर देख सकते हैं, dependents of the freedom fighter और वोमेन कैंडिडेट, अगर आप लोग इसको अप्लाई करना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको अप्लाई ऑनलाइन का लिंक मिलेगा, वहाँ पे क्लिक करके आप लोग इसको सीधे अप्लाई कर सकते हैं। और ये पीडीएफ डाउनलोड करने के लिए आप लोग वीडियो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मेरे टेलीग्राम चैनल का लिंक मिलेगा, वहाँ पे क्लिक करके आप लोग ज्वाइन होकर के रहिए। वहाँ पे मैं जो भी सारा अपडेट आता है, जो यूट्यूब चैनल पे मैं वीडियो बनाता हूँ उनसे रिलेटेड जो भी एडवर्टाइजमेंट नोटिस दिखाता हूँ, सभी चीज़ मैं अपने टेलीग्राम चैनल पर डाल देता हूँ। तो वहाँ से जुड़ के आप लोग आसानी से इसको डाउनलोड कर सकते हैं। ये पीडीएफ में और भी बहुत सारा इंस्ट्रक्शन और भी इसमें जो भी आपका एग्ज़ाम होगा, किस तरह से एग्ज़ाम होगा, क्या पैटर्न है, कि क्या सिलेबस है, अलग अलग Civil Mechanical Electrical का सभी का सिलेबस इसमें डिटेल्स में भास्ट में दिया गया है। Paper one, part one, part two जो भी सारा है सब कुछ डिटेल्स में दिया गया है। तो अगर आप लोग इनसे इंटरेस्टेड हैं, इसको अप्लाई करना चाहते हैं तो आप लोग इस वीडियो इस पीडीएफ को डाउनलोड कीजिए। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मेरे टेलीग्राम चैनल का लिंक मिलेगा, वहाँ से ज्वाइन होकर के रहिए और ये पीडीएफ डाउनलोड करके अच्छे से पढ़ लीजिए। उसके बाद अगर आप लोग इसके लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो आप अप्लाई कर सकते हैं। वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया तो ज़रूर से लाइक कर दीजिए। अगर आपके मन में कोई कन्फ्यूजन डॉट क्वेरी हो तो नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं।
वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मेरे टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा, यहाँ पे क्लिक करके आप लोग जरूर से ज्वाइन होकर के रहिए। देख सकते हैं 3.6 के सब्सक्राइबर हो चुके हैं। तो आप लोग अगर यहाँ से जुड़े रहते हो तो जो भी मैं यूट्यूब चैनल पे वीडियो बनाता हूँ उनसे रिलेटेड जो भी एडवर्टाइजमेंट नोटिस दिखाता हूँ सब मैं अपने टेलीग्राम चैनल पर डाल देता हूँ। तो आप लोग यहाँ से जुड़ के आसानी से उसको डाउनलोड कर सकते हैं।